Hello friends and welcome. दोस्तों, Vishesh Gyan के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करने जा रहा हूँ। पहला क्वेश्चन ये है दोस्त, क्या आप अपने जीवन और अपने लाइफ को मीनिंगफुल लाइफ बनाना चाहते हैं? क्या आप अपने जीवन के असली स्थिति को समझना चाहते हैं? और क्या कभी आपको ऐसा लगता है कि जो आप काम कर रहे हैं वो सही है कि गलत है? तो दोस्तों, इन्हीं सब क्वेश्चन से रिलेटेड है मेरा आज का वीडियो। इसमें हम सीखेंगे कुछ जीवन के रूल, लाइफ के रूल, जिसके माध्यम से हम अपने जीवन को अच्छा बना सकते हैं। यानी कि what are the most valuable things everyone should know, वो क्या इम्पोर्टेंट बातें हैं, वो क्या इम्पोर्टेंट कार्य हैं, एक्टिविटी हैं, जिसे हमें सीखना चाहिए और करना चाहिए अपने लाइफ को एक खुशनुमा लाइफ बनाने के लिए। दोस्तों, तो आइए हम कुछ रूल्स के बारे में डिस्कस करते हैं। जो लाइफ का पहला रूल है जिसको हमें फॉलो करना चाहिए, वो बताता है कि stand up straight with your shoulder back. इस रूल का मतलब है कि हमारा जो बॉडी लैंग्वेज है, यानी कि हमारा जो पोस्चर है, वो बहुत कुछ बयां करता है। अगर हम अपने पोस्चर को अच्छे रखते हैं तो उससे हमारे कॉन्फिडेंस लेवल का पता चलता है। यानी जब आप देखते होइएगा कोई भी प्लेयर या पहलवान जब आप आखिरे में या ग्राउंड में जीतता है तो उसका बॉडी लैंग्वेज कैसा होता है, वो अपने बॉडी को एकदम स्ट्रेट करके शो करता है कि मैंने जीत लिया, वो अपने कॉन्फिडेंस को, अपने खुशी को जाहिर करता है। तो कहने का मतलब ये है कि आप अपने लाइफ में कोई भी काम करें, आप, आप चल रहे हों, बैठ रहे हों, सो, सोते हैं या किसी से बात करते हैं, उस समय आपका जो बॉडी का पोस्चर होना चाहिए अच्छे ढंग से होना चाहिए। और आप जब चलते हैं, खड़े होते हैं तो स्ट्रेट खड़े होइए, अपने कंधे को पीछे कीजिए। यानी कि इसका मतलब ये है कि आप अपने बॉडी लैंग्वेज से ये मत शो कीजिए कि आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं है, आपके कोई चीज़ को हासिल नहीं कर सकते हैं, आप डरे हुए महसूस कर रहे हैं। आपका बॉडी लैंग्वेज ये बता रहा है कि आप इस चीज़ को करने में एलिजिबल नहीं है, कैपेबल नहीं है। तो आप अपने पोस्चर को एक सही पोस्चर के तरीक़ा से रखिए, ये आपके कॉन्फिडेंस को और आपके इच्छा शक्ति को शो करता है। दूसरा रूल ये बताता है कि treat yourself like someone you are responsible for helping. बोलते हैं ना कि जैसे आपके जो चहेते हैं, आपके जो करीबी हैं, आपके जो नियर एंड डियर हैं, उनके भलाई के लिए जो आप काम उनको बताते हैं वो अपने पर भी लागू कीजिए। इस रूल का मतलब ये है कि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि आप सपोज अपने किसी करीबी को बोलते हैं कि एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, आपको एक्सरसाइज करना चाहिए, तो वो चीज़ अपने पे भी लाइए जो आप नहीं कर पाते हैं। और तो अगर आप अपने पे भी लागू करेंगे तो वो आपके लिए भी सही होगा। इसका मतलब ये है कि हमें अपने लिए भी वही रूल और वही चीज़ फॉलो करना चाहिए जो हम अपने जो करीबी हैं, जो मेरे शुभचिंतक हैं, जो आपके नज़दीकी हैं, जिनके भलाई के लिए बताते हैं, वो अपने में भी उस चीज़ को अपनाना चाहिए। तीसरा रूल ये है, make friends with people who want the best for you. बोलते हैं ना कि दोस्त अगर हज़ार बेकार दोस्त से अच्छा है कि एक अच्छा दोस्त होना चाहिए, और अगर आपके अच्छे दोस्त हैं तो दोस्त नहीं होने चाहिए। और जो बोलते हैं कि हज़ार बुक्स के बराबर एक नया और एक अच्छा फ्रेंड्स होता है, तो इस रूल का मतलब है अच्छा फ्रेंड्स होगा तो आप उसका जो ब्रिंगिंग होगा, आपका जो इन्वायरमेंट होगा, आपकी जो आसपास के वाइब्स होंगे वो पॉजिटिव वाइब्स होंगे, और आप अच्छे से एक पॉजिटिव माइंड में रहेंगे। आपका हमेशा जो दिमाग है, आपका माइंड सेट है, एक सही डायरेक्शन में रहेगा। यानी कि आपका मतलब यहाँ दोस्त से ये है कि अपने आसपास के इन्वायरमेंट को एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट बनाइए, अच्छा इन्वायरमेंट बनाइए, क्योंकि आपकी जो थिंकिंग है वो आपके इन्वायरमेंट पे भी डिपेंड करती है। चौथा रूल क्या है? चौथा रूल ये बोलता है कि compare yourself to who you were yesterday, not to who someone else is today. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज के ज़माने में लोग कंपेयर करना, तुलना करना शुरू कर देते हैं। सबसे पहला और सबसे गूढ़ बात ये है कि जब भी आप कंपेयर करें तो आप अपने से कंपेयर करें कि आप कल क्या थे और आज क्या हैं। यानी कि अगर आपका और कल में और आपके आज में कुछ चीज़ चेंज हो रहे हैं और वो चेंज पॉजिटिव है, यानी कि वो बढ़ोतरी के तरफ है, आपका जो ग्राफ है इंक्रीजिंग है, तो समझिए कि आप अच्छे डायरेक्शन में जा रहे हैं, आप अपने गोल को अचीव कर रहे हैं, आप खुशहाल हैं और अपने जो भी आपने मन में बनाया है और जो आप एक्टिविटी कर रहे हैं वो एक सही डायरेक्शन में है। तो हमेशा अपने आप से कंपेयर करना चाहिए। दूसरे से आप कंपेयर करेंगे तो आप परेशान हो जाएंगे, फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, स्ट्रेस में आ जाएंगे, क्योंकि अगर सामने वाला है उसकी कंडीशन अलग है, वो पहले क्या था और अब क्या है ये आप जज नहीं कर सकते हैं। हम क्या करते हैं कि बस अपने से कंपेयर करने लगते हैं। तो हमें जब भी कंपेयर करना चाहिए वो दूसरों से नहीं करना चाहिए, हमको अपने स्थिति से कंपेयर करना चाहिए कि हमारा जो पास्ट था, हमारा जो भूत था, हम क्या थे, हमारा प्रेजेंट क्या है। उसी पर आपका फ्यूचर डिपेंड करेगा कि आप फ्यूचर में क्या करेंगे। अगर आपका कंपेयर में लग रहा है कि आपको इम्प्रूवमेंट की ज़रूर ज़रूरत है, आपका ग्राफ डाउन है, आप अच्छा नहीं कर रहे हैं, तो उसको इम्प्रूव कीजिए। पांचवा रूल है, do not let your children do anything that makes you dislike them. ये जो रूल है, ये रूल का मतलब ये है, इस रूल्स के माध्यम से ये हमें पेरेंटिंग यानी कि हमें एक गार्जियन की तरह हमें एक पेरेंट्स को कैसे अपने बच्चों के साथ बिहेव करना चाहिए, उनकी अपब्रिंगिंग, उनका पालन पोषण कैसे करना चाहिए, इसके बारे में बताता है। हमें ऐसा कोई चीज़ नहीं होने देना चाहिए अपने बच्चों के साथ को जो आपको ख़राब लगे। जब खुद आपको ही ख़राब लगेगा तो समाज के लिए ख़राब होगा। तो हमें उनको अच्छे तरह से उनके विकास के लिए, उनको डिसिप्लिन में, उनको गुड मैनर्स के साथ हमें उनका अपब्रिंगिंग करना चाहिए। हमें पेरेंटिंग अच्छे करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने बच्चों का पेरेंटिंग अच्छा कर रहे हैं, अपब्रिंगिंग अच्छा कर रहे हैं, उनका पालन पोषण सही ढंग से कर रहे हैं, उनको डिसिप्लिन में रख रहे हैं, उनको एथिक्स के बारे में, मॉरल स्टडीज़ के बारे में बता रहे हैं, तो आप एक समाज सुधारक हैं और समाज के लिए आप अच्छा काम कर रहे हैं और अपने लिए भी अच्छा काम कर रहे हैं। छठा रूल बोलता है set your house in perfect order before you criticise the world. कहने का मतलब ये है कि लोग क्या होते हैं कि ब्लेम करने लगते हैं, अपने कार्य के कंपेयर नहीं करते हैं, उसकी समीक्षा नहीं करते हैं, सामने वाले पे ब्लेम कर देते हैं कि ये ऐसे है, इसके कारण से मेरा ये नहीं हुआ, मेरा जो सिचुएशन था उसके चलते बिगड़ गया, वो कंडीशन मेरे फेवर में नहीं था, ये लोग ऐसे कर रहे हैं। ये सब बातें बकवास है। हमें अपने सबसे पहले अपने आप को रिस्पॉन्सिबल बनाना होगा और सब रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने आप को लेनी होगी, क्योंकि अगर आपके साथ कुछ होता है तो उसके सबसे बड़ा जिम्मेवार हैं, जो रिस्पॉन्सिबल हैं वो आप हैं। इसलिए हमें सिस्टम पे नहीं डालना चाहिए, सामने वाले पे नहीं थोपना चाहिए, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए और जहाँ से हो सके हमें अपने में सुधार करके हमें अच्छा काम करना चाहिए। सातवां रूल बोलता है pursue what is meaningful not what is expedient. देखिए अभी हम क्या है कि लोग जो अपने लाइफ का मीनिंग है और जो आप काम कर रहे हैं वो आपके लिए मीनिंगफुल है कि नहीं, उसका क्या इंसेंटिव होगा, उसका क्या रिजल्ट होगा, उसका क्या आउटकम होगा, वो वो कैसे होगा कि आपका सिस्टम और आपका जो प्रोसेस है वो कैसे कर रहे हैं। तो हमें मीनिंगफुल काम करना चाहिए। और जल्दीबाजी में हम लोग सोचते हैं कि जो काम करते हैं उसका रिजल्ट हमें तुरंत चाहिए और उसके चक्कर में हम गल गड़बड़ करने लगते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे जो काम कर रहे हैं और जो हम आगे हमारा काम का जो आउटपुट है वो कैसा है और कौन सा सिस्टम है प्रोसेस के थ्रू हम काम कर रहे हैं, उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। क्या अपने आप से ये क्वेश्चन पूछने की ज़रूरत है कि क्या जो हम काम कर रहे हैं ये हमारे लिए सही है, ये दूसरे के लिए सही है, और इसका जो रिजल्ट होगा वो हमारे लिए कितना वैल्यूएबल है। इस चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमें एक मीनिंगफुल काम करना चाहिए जो आपके लाइफ से और आपके गोल से और आपके सक्सेस से रिलेटेड हो। आठवां रूल ये बोलता है टेल द ट्रूथ और एटलीस्ट डोंट लाई. देखिए ये हमें बताता है कि जब भी हम किसी का ट्रस्ट और विश्वास जीतते हैं और किसी से हमारा रिलेशनशिप अच्छा है तो उससे हमें सही बातें करना चाहिए। सही बातें का मतलब ये नहीं है कि ट्रूथ, ट्रूथ का मतलब ये नहीं कि सत्य बोलना से ही मतलब है, सत्य से तो है ही, लेकिन इसका बात है कि ऑथेंटिक बातें करना चाहिए, फालतू की बातें और बकवास बातें नहीं करनी चाहिए जिसका कोई मीनिंग नहीं है।
और फेंकने वाली बातें नहीं करनी चाहिए। अगर आपको कोई चीज़ पता नहीं है, जब आप किसी से आर्गूमेंट कर रहे हैं तो जेन्युइन बातें कीजिए, अगर नहीं पता है तो नहीं बोलिए, झूठ बोलने से अच्छा है नहीं बोलना। तो हमेशा हमें एक सही मैनर्स में और सही बातें करना चाहिए, जो प्रैक्टिकल बातें हों उन पे हमें विशेष ध्यान देना चाहिए, बजाय कि हम फालतू की बातें करते हैं। नौवां रूल ये बोलता है assume the person you are listening to might know something you don't. कहने का मतलब है कि अगर किसी से हमें कुछ सीखना है तो पहले हमें ये मानना चाहिए कि उसे मेरे से ज़्यादा आता है। अगर आप ये आपके दिमाग में नहीं आएगा कि नहीं सामने वाला मेरे से कुछ चीज़ ऐसा है जो मैं नहीं जानता हूँ वो जानता है, तो अगर ये नहीं माइंडसेट होगा आपका तो आप उस कुछ से सीख नहीं सकते हैं। इसलिए बोला जाता है कि अगर कोई बातें करता है तो पहले आप समझिए, सुनिए, हाँ हो, इसको मान लीजिए कि वो सही बोल रहा है और मुझे से अच्छा उस फील्ड में या उस टॉपिक में उसको नॉलेज है, तभी आप लर्न कर पाइएगा, तभी आप फोकस होकर सीख पाइएगा और सामने वाले को रिस्पेक्ट भी कर पाइएगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हमें कुछ सीखना है तो सामने वाले के बारे में मानना पड़ेगा कि ये चीज़ मेरे से उसको ज़्यादा आता है, तभी आप सीख पाइएगा। दसवां रूल ये बोलता है be precise in your speech. कहते हैं ना कि जो बात करने का तरीका है और बोलने का, वो बहुत बड़ा फैक्टर है हमारे रिलेशनशिप के लिए, हमारे पर्सनल ग्रोथ के लिए, हमारे सोशल ग्रोथ के लिए। तो हमें जो बात करनी चाहिए वो एक सटीक और अच्छी बातें करनी चाहिए, और कोई सामने वाला बोलता है तो उसको एम्पैथिकली हम उसको सुनना चाहिए और उसको ब्लेम नहीं करना चाहिए। क्रिटिसाइज भी अगर कोई कर रहा है तो हमको उसको तरीके से एक्सेप्ट करना चाहिए, और जो भी उसके बाद आप कोई भी बात बोलते हैं वो प्रिसाइज हो, सही हो, कड़वा नहीं हो, और एक हमें अहिंसक माध्यम से बात करना चाहिए, यानी कि नॉन वायलेंट कम्युनिकेशन होना चाहिए, वायलेंट कम्युनिकेशन नहीं होना चाहिए। एलेवेंथ रूल क्या बोलता है? Don't bother children when they are skateboarding. इसका मतलब है कि देखिए, हमें लाइफ में बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने होते हैं, और चैलेंज फेस करने के लिए हमें अपने माइंडसेट को उस तरह से डेवलप करना पड़ेगा। इसका मतलब ये है, ये इस स्टेटमेंट का मतलब ये है कि मान लीजिए कोई बच्चा स्केट बोर्डिंग कर रहा है तो, तो हमें तो उसको थोड़ा सा छोड़ना भी चाहिए कि उसे समझे और खुद संभले। और देखिए, अगर ऐसा, इसका मतलब ये नहीं कि कोई डेंजरस काम कर रहा है तो उसे मना नहीं करना चाहिए, कोई डेंजरस है तो उसे मना करना चाहिए, लेकिन हमें उसको कुछ चैलेंजेज हैं जो वो करेगा प्रैक्टिकली तभी ये सीखेगा, क्योंकि लाइफ जो है उसमें बहुत सारे चैलेंजेस अप्स डाउन्स आते रहते हैं। इसलिए उस सिचुएशन के लिए हमें रेडी होना चाहिए। तो हम तभी रेडी होंगे जब हमें पता होगा कि हाँ, हमें कुछ चीज़ों के लिए संघर्ष करना पड़ता है। अगर हम आसान आसान चीज़ें करते जाएंगे तो हमें जब मुश्किल आएंगी तो उसके लिए हम परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए हमें उस सिचुएशन के लिए, उस समय के लिए भी प्रिपेयर रहना चाहिए। तो अगर कोई कठिन काम कोई कर रहा है तो उसमें चैलेंजेज आएंगे, इसलिए हमें उसके लिए प्रिपेयर होने की ज़रूरत है। और लास्ट रूल ये बोलता है, pet a cat when you encounter one on the street. इसका मतलब ये है कि हमारा जो लाइफ है, हमें इसमें बहुत स्ट्रेस, डिप्रेशन आते रहते हैं और उस केस में हम क्या होते हैं कि हम लाइफ को एक लंबा ड्यूरेशन के लिए देखने लगते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हमें अपने लाइफ को एक छोटे-छोटे टुकड़ों में, यानी कि समय के छोटे-छोटे भागों में बांटना पड़ेगा और उसको हैप्पी बनाना पड़ेगा, क्योंकि learn to be happy into the moment, हमें हर क्षण जीने, खुश, खुशी से जीने, जीना चाहिए। इसका मतलब ये है कि मान लीजिए कि आपके पास अगर कोई पेट है और कोई आपको कैट है, डॉग है, मिल गया, तो उसके साथ भी थोड़ा सा मन बहला लीजिए, उसको थपथपा लीजिए, उसके साथ खेल लीजिए। इससे क्या होगा कि आप उस मोमेंट में आपको हैप्पीनेस मिल जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि हमें जब भी लाइफ में स्ट्रेस हो, परेशानी हो, तो उसको एक लंबे समय तक नहीं सोचना चाहिए। उसको छोटे अपने लाइफ के उस टेन्योर को छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर कर हमको उसमें खुशियाँ प्राप्त करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, ये है ट्वेल्थ रूल जिसके बारे में मैंने डिस्कस किया। ये Jordan peterson की book twelve rules of life से मैंने लिया है। और ये जो पीटरसन हैं, ये एक साइकोलॉजिस्ट हैं और ये प्रोफेसर भी हैं, और इन्होंने जो ये बुक लिखी है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट बुक है। अगर आप लाइफ लेसन लेना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं कि अपने लाइफ को कैसे चलाना है, क्या करना है, हमें किस रूल को फॉलो करना है जो हमारे पर्सनल, प्रोफेशनल, सोशल रिलेशनशिप जितने हैं सारे लाइफ में, सारे जो जीवन के पहलू हैं उसमें मदद करे, तो इस रूल्स को हमें समझना चाहिए और इस बुक को पढ़ भी सकते हैं आप। दोस्तों, तो अगर आपको लगता है कि ये जो वीडियो है कहीं ना कहीं आपके लर्निंग प्रोसेस में, सीखने में, आपके थिंकिंग में अगर मदद करता है और अच्छा लगा है, तो इसको वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कोई डाउट या कमेंट है तो उससे प्रस्तुत कीजिए और मैं उसका जवाब दूंगा। और आपको कोई नई बुक के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट फीडबैक के माध्यम से बताइए, मैं उस टॉपिक को कवर करूंगा इस वीडियो में। और दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा है, तो एंजॉय कीजिए अपने लाइफ को और फोकस होकर अपने लाइफ में अग्रसर रहिए ताकि आप अपने गोल को अचीव कर पाइए। फिर से हम मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका समय शुभ हो। Thank you.